नमस्कार दोस्तों, अमारे चैनल में आपका स्वाकत है, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपको अगर आपने किसी को मेसेद भेजा है और उसको आप डिलिट करना चाहते हो तो भी डिलिट कर सकते हो। पहले कैसा था, कि WhatsApp में अपने किसी को message send कर दिया, तो send कर दिया, उसको आप delete नहीं कर सकते थे, अपने mobile से अगर delete कर रहे हो, तो फिर उसके mobile से delete नहीं हो रहा था, और वो आपके message पढ़ेगा ही पढ़ेगा, इस वीडियो में हम देखेंगे, कि WhatsApp ने जो नया feature launch किया है, जिसक message में नहीं चाहता कि यह message मेरा जो recipient है वो पड़ है, तो में यहाँ से delete करूगा, तो मेरे mobile से delete होगा, और WhatsApp में जो नया feature launch किया है, उसके मदद से क्या है, कि आप सामने वाले के mobile से भी message delete कर सकते हो, यह देखो, यह मेंना select किया है, यहाँ पर delete का option है, में select करूगा, और delete for me क करूगा, तो सिर्फ मेरे mobile से ही message delete होगा, cancel करूगा, तो यह message delete नहीं होगा, और delete for everyone करूगा, तो यह message यहाँ से भी delete हो जाएगा, और सामने वाले के mobile से भी delete हो जाएगा, तो यह feature बहुत ही कामका है, और आप इसे use कर सकते हो, अगर आपको इसमें कोई question है, कि यह step कैसे follow कर ताकि हमारे जो आगे आने वाले वीडियो जे वह आपको मिलते रहें, यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद,